हेलो, मैं हूं अरुण कुमार यादव, आप सभी का Hindi Medium Academy में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान कक्षा आठ की जो एनसीईआरटी है, इसके अध्याय छः दहन और ज्वाला के ऊपर कुछ MCQs यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्नों को शुरू करने से पहले अगर आप Hindi Medium Academy को इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो ये इंस्टाग्राम आईडी है। जब आप इंस्टाग्राम पे जाओगे तो यहाँ से आप Hindi Medium Academy को फॉलो कर सकते हो और ये फेसबुक पेज की आईडी है। और अगर आप वेबसाइट पे विजिट करना चाहते हैं तो वेबसाइट है HindiMediumAcademy dot com, तो यहाँ से आप वेबसाइट पे जा सकते हैं। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल्स पे जा सकते हैं जो इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए है, जैसे कि ए के स्टडी, यहाँ से आप मैथ्स देख सकते हैं इंग्लिश मीडियम में। और अगर आप इंग्लिश मीडियम में साइंस की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको विजिट करना है डियर साइंस, ठीक है। इस यूट्यूब चैनल पे आप साइंस की वीडियो इंग्लिश में देख पाओगे। तो चलिए पहले प्रश्न से शुरू करते हैं। तो जो इसका पहला प्रश्न है यहाँ पे बोला गया है निम्नलिखित में कौन सा दहनशील पदार्थ है। आपके पास चार ऑप्शन है, कांच, लोहे की कील, सीमेंट और मिट्टी का तेल। तो इनमें से कौन सा दहनशील पदार्थ है? दहनशील पदार्थ का मतलब वो पदार्थ जिनका दहन किया जा सकता है, मतलब जिनको जलाया जा सकता है, जिनमें आग लगाई जा सकती है। तो इनमें से आप देख सकते हो कि जो मिट्टी का तेल है इसमें आप आसानी से आग लगा सकते हो, तो मतलब जो मिट्टी का तेल है ये दहनशील पदार्थ है। तो मतलब यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, मिट्टी का तेल, क्योंकि इसमें हम आग लगा सकते हैं, मतलब ये दहनशील पदार्थ है। ठीक, चलिए अब आगे चलते हैं। तो अब देखो जो प्रश्न दो है इसमें पूछा गया वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है क्या कहलाता है। आपके पास हैं चार ऑप्शन, ज्वलन ताप, ज्वाला, ज्वलनशील, दहनशील पदार्थ। जो भी आपको लगता है कि उत्तर सही है आपको कमेंट में लिखो। अगर आपको लगता है ए सही है तो आप लिखोगे टू ए, अगर आपको लगता है बी सही है तो आप लिखोगे टू बी, इसी तरह से सी और डी। जो भी आपको सही लगता है आप उसको कमेंट में आंसर कर सकते हो। तो अब इसका उत्तर देखते हैं। देखो इसका उत्तर है ज्वलन ताप। आपको याद रखना है ज्वलन ताप वह सबसे कम ताप होता है जिसपे कोई चीज़ जलनी शुरू कर देती है। ठीक है, तो वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू कर दे क्या कहलाता है? ज्वलन ताप कहलाता है। तो यहाँ से इसका आंसर हो गया। अब बात करते हैं तीसरे प्रश्न की। अब देखो जो प्रश्न तीन है इसमें पूछा गया है मोमबत्ती की ज्वाला का मध्य भाग कैसा दिखाई पड़ता है। आपके पास ऑप्शन है लाल, पीला, हरा या काला। ठीक है, जो ज्वाला बनती है मोमबत्ती जब जलती है तो इसका मध्य भाग का रंग आपको बताना है। ठीक है, तो देखो जब भी आप मोमबत्ती जलाओगे तो उसकी ज्वाला का जो मध्य भाग यानी बीच वाला हिस्सा होगा वो हमेशा कैसा दिखता है? पीला दिखता है। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी यानी कि पीला। ठीक है, देखो आपकी जो एनसीईआरटी वाली किताब है इसमें ये चित्र आपके सामने दिया गया है। ठीक, जब आप इसको देखोगे तो आपको यहाँ पे मोमबत्ती के जो ज्वाला है उसके तीन क्षेत्र नजर आएंगे। पहला सबसे अंदर वाला क्षेत्र यानी आंतरिक क्षेत्र, ये काला होता है।
फिर दूसरा मध्य वाला क्षेत्र यानी बीच वाला, ठीक है, मध्य वाला भाग देखो यहाँ पर ये पीला होता है। और फिर सबसे बाहर वाला हिस्सा यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पर ये सबसे बाह्य क्षेत्र कैसा होता है, नीला होता है। तो मोमबत्ती के जो तीन क्षेत्र हैं तीनों के रंग आपको याद होने चाहिए। सबसे अंदर वाला जो क्षेत्र है वो काला, मध्य वाला पीला और सबसे बाहर वाला नीला। हमसे क्या पूछा गया था, मध्य वाला कैसा होता है, तो मध्य वाला क्या है, पीला, इसलिए हमने किस पे टिक लगाया, पीला पे। हो सकता है आपसे ये पूछ लिया जाए सबसे कम गर्म कौन सा होता है, सबसे ज़्यादा गर्म कौन सा होता है। तो देखो जो सबसे गर्म, सबसे कम गर्म जो हिस्सा है, सबसे कम गर्म वो सबसे अंदर वाला हिस्सा होता है। जो बीच वाला हिस्सा यानी मध्य भाग है वो कम गर्म है, यानी कि बीच में ना ज़्यादा सबसे ना सबसे कम। और जो सबसे ज़्यादा गर्म होगा वो बाहर वाला हिस्सा, यानी बाहर वाला हिस्सा सबसे ज़्यादा गर्म। तो फिर से बोल रहा हूँ, मोमबत्ती की जो ज्वाला है इसके तीन हिस्से हैं, तीनों के रंग आपको याद होने चाहिए। सबसे अंदर वाला रंग काला, सब बीच वाले हिस्से का रंग पीला, बाहर वाले हिस्से का रंग नीला। और ये भी आपको याद होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा गर्म कौन है, तो सबसे बाहर वाला सबसे ज़्यादा गर्म होता है, बीच वाला जो है ये कम गर्म है, और जो अंदर वाला है ये सबसे कम गर्म होता है। ठीक है, तो इसके ऊपर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अब देखो जो अगला प्रश्न है यानी प्रश्न चार, इसमें बोला गया है ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं। आपके पास ऑप्शन है चार, तीन, पाँच या दो। तो ये तो अभी हमने देखा था कि इसमें कितने क्षेत्र होंगे, तीन क्षेत्र होंगे। ठीक है, इससे पिछले वाले प्रश्न में हमने देखा एक सबसे अंदर वाला क्षेत्र, एक मध्य भाग वाला क्षेत्र और एक बाह्य भाग वाला क्षेत्र, यानी कि सबसे अंदर का, बीच का और सबसे बाहर का, ये तीन क्षेत्र होते हैं मोमबत्ती की ज्वाला में या किसी भी ज्वाला में। ठीक, तो ऑप्शन बी सही है, यहाँ पे हम ऑप्शन बी पे टिक लगा देंगे। अब देखो जो पांचवा प्रश्न है इसमें बोला गया है निम्न में किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है। आपके पास ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इनमें से सबसे अधिक किसका ऊष्मीय मान है ये आपको बताना है। ऊष्मीय मान का क्या मतलब है? ऊष्मीय मान का ये मतलब है कि अगर आप किसी वस्तु को एक किलो ले रहे हो, ठीक है, कोई भी एक किलो वस्तु अगर जलाई जाए तो उसमें से कितनी ऊष्मा निकलेगी वो उसका ऊष्मीय मान होगा। ठीक, तो यहाँ पे लकड़ी, केरोसिन यानी मिट्टी का तेल, एलपीजी और हाइड्रोजन, इनमें से सबसे अधिक किसका ऊष्मीय मान है ये आपको बताना था। तो इसका सही उत्तर है हाइड्रोजन। ठीक है, इन चारों में से हाइड्रोजन ऐसा है जिसका ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है। ठीक, अब देखो आपकी जो एनसीईआरटी है इसमें 6.4 ये जो सारणी दी गई है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें यहाँ पर ईंधन दिए गए हैं और यहाँ पे ऊष्मीय मान दिए गए हैं। आपको याद रखना है ऊष्मीय मान की जो इकाई है वो किलो जूल पर केजी होता है, यानी कि एक केजी अगर आप, एक किलोग्राम अगर आप किसी को जलाओगे तो कितना किलो जूल उसमें से ऊष्मा निकलेगी, वही उसका ऊष्मीय मान होता है। तो गोबर के उपले सबसे कम ऊष्मीय मान है 6000 से 8000, लकड़ी 70000 से 22000, कोयला 25000 से 33000 किलो जूल पर केजी, इस तरह से है। ठीक, हमसे क्या पूछा गया था, इन चारों में सबसे ज़्यादा किसका है, हम बोलेंगे हाइड्रोजन का। यहाँ पे आप देखो जो हाइड्रोजन है इसका सबसे ज़्यादा है एक लाख पचास हज़ार किलो जूल पर केजी। ठीक, तो चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक कौन है? ये तो अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था, किलो जूल पर केजी। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है ना। अभी पिछले क्वेश्चन में देखा कि किसी भी चीज़ को अगर हम एक किलो जलाएंगे तो कितना किलो जूल उसमें से उष्मा निकलेगी, वही उसका ऊष्मीय मान होता है। तो मतलब मात्रक या इकाई क्या हो जाएगा, किलो जूल पर केजी। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, तेल में लगी आग को किस गैस द्वारा बुझाया जाता है? आपके पास ऑप्शन है hydrogen, carbon dioxide, oxygen, nitrogen. तो आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका उपयोग हम आग बुझाने में करते हैं, ठीक है। तो जो तेल में लगी आग है उसको अगर हम इससे बुझाते हैं तो बहुत जल्दी बुझ जाती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विद्युत उपकरणों में लगी आग बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक है। आपके पास ऑप्शन है पेट्रोल, पानी, रेत या कार्बन डाइऑक्साइड। अब देखो जो इलेक्ट्रिसिटी से आग लग रही है, ठीक है ना, यानी कि करंट है उसमें, तो उस पर हम पानी तो नहीं डाल सकते, ठीक है ना, क्योंकि करंट जहाँ पे वहाँ पे आप पानी डालोगे तो करंट के झटके आपको भी लग सकते हैं। तो सबसे सही क्या है, फिर से कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी गैस है जो आपको बुझा देती है। तो इसका सही उत्तर फिर से क्या हो जाएगा, सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, लकड़ी का जलना किस प्रकार के दहन का उदाहरण है? आपके पास फिर से चार ऑप्शन है, मंद दहन, विस्फोटक, स्वतः दहन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखो जब मैंने आपको दहन के प्रकार पढ़ाया था इस चैप्टर में, ठीक है, तो हर एक प्रकार के दहन को अच्छे से क्लियर किया था। अगर आपको इन सबके बारे में डिटेल में जानना है तो आप वो वीडियो देख लेना, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल लकड़ी का जलना जो होता है उसको हम बोलते हैं मंद दहन, ठीक है। क्या बोलते हैं? मंद दहन। मंद दहन का मतलब क्या है कि पहले आपको लकड़ी को गर्म करना पड़ेगा या फिर जलती हुई कोई दूसरी चीज़ लकड़ी के पास लानी पड़ेगी और फिर धीरे धीरे लकड़ी गर्म होगी और फिर आग पकड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जलने की प्रक्रिया बहुत धीरे है, मंदी है, इसलिए हम इसको बोलते हैं मंद दहन, ठीक। बाकी विस्फोटक क्या होता है, स्वतः दहन क्या होता है, ये मैंने वीडियो में अच्छे से बता रखा है जब ये चैप्टर पढ़ाया था, तो आप वो देख लेना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब देखो जो प्रश्न दस है इसमें बोला गया निम्न में कौन विस्फोट का उदाहरण है। आपके पास हैं चार ऑप्शन, लकड़ी का जलना, तेल, पटाखे का दहन या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखो विस्फोट का क्या मतलब है, विस्फोट का मतलब है ऐसा दहन, ठीक है, जिसमें आग या चिंगारी के साथ साथ धुआं निकले, प्लस में उसमें से बहुत तेज से आवाज निकले, ठीक है, तो हम बोलते हैं कि विस्फोट हुआ है। तो यहाँ पे किसके जलने में ऐसा होता है, पटाखे के दहन पे, ठीक है। जब आप पटाखे जलाते हो, दिवाली वगैरह पे आपने जलाए होंगे, तो उनमें से चिंगारी निकलती है, धुआं निकलता है, प्लस उसमें से बहुत तेजी से आवाज़ निकलती है। तो ऐसे दहन को हम बोलते हैं कि वो विस्फोट का उदाहरण है, ठीक है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, पटाखे का दहन एक विस्फोट का उदाहरण है।
ठीक, तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। Thanks for watching.